हेलो यूटीब आज मैं जो डिफरेंट स्टिच बना रही हूं वो विगनर्स के लिए बना रही हूं तो सबसे पहले जो मैं स्टिच बनाऊंगी ऐसे स्टार्ट होगा यह देखें आप इसमें आप बेशक इस तरह से आप लाइन लगा लें क्योंको यह स्ट्रेट जाएगा यह वाला स्टिच यह है ऐसे अगर आप कहीं भी बना रहे हैं तो आप लाइन लगा के बना सकते हैं यूँ आपने इतना स्टिच लिया ऐसे फिर आप जितना उसको यह वाली शेप देना चाहा रहे हैं इस तरह से तो आप उसे गुलाई में लेके आएं सरकल में ले आएं हाफ सरकल जैसे बनता है हुआ हुआ है यह हुआआ है आपको जो भाम जो को पाम में जो झाला हो झाला है ये इस्टराब 1,2,3,4,5 और अब हमें ये ऐसे बन गया अगर आप चाहें तो ये थ्रीवला भी बना शक्ते रहाएं अगर चाहें तो ये थ्रीवला भी बना सकते हैं तो आप 7 भी बना सकते हैं यह आपके अपने ऊपर डिपेंट करता है फिर अब हमने अगला स्टार्ट करना है फिर हम ऐसे लेकर हैं इस तरह से यह आप बॉर्डर के तौर पर कहीं भी यूज कर सकते हैं यह वाला जो स्टीच है इसी तरह से आप इसको आगे तक बनाते हैं कंटीनियू रखें इसका यह वाला डिस्टेंस स्मॉल भी कर सकते हैं इससे ज्यादा बढ़ा भी सकते हैं यह आपके अपने उपर डिपेंट करता है और अगर आपको थ्री वाला बनाना है तो यह अब मैं आपको थ्री वाला बना के दखते हैं यह यह इतना सा ऐसे बनेगा झाला बना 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 कि लाला बना कर दो यह वाले जाब लीकादा झाला अबज़ में नच्ट बनाइंगे वहळाय एक थह हम बुलीन नट बनाते हैं और दूसरा पहम बुलीन नट यह एक चैन बनाँगी मैं जो बुलीन नट के साथ बनेगी तो उसमें half जो है वह बलैन होगा और half जो है उसके साथ बुलीन बनेगा सुरी पहले मैं फुल बुलियन के साथ बनाती हूँ चैन और उसके बाद आप देखेंगे मैं हाफ को उसके साथ बनाऊंगी यह देखें अब यह देखें इसमें क्या है आपने इतना रखा इसका धागा यहां तक यूं किया अब क्योंकि यह हाफ हमने प्लेन बनानी है और हाफ पे हम बुलियन लेके आएंगे यूं तू त्री पॉर फाइब और यह इतना ही है कि इसमें शिक्स बुलियन आजाएंगे अब ऐसे आपने ले आएं यहां तक इस थरह से फिर यहां से आपने नीडल नीचे गजारी यहां ऐसे यूँ और फिर थोड़ा से इसको इस तरह से हमने करना है ऐसे थोड़ा से इस तरह और फिर हम बनाएंगे यह थोड़ा से ट्रिक्य है 1,2,3,4,5,6 यह ऐसे इसे आप ऐसे बेशक कर लें और फिर यहां से इस तरह 1,2,3,4,5,6 अज़ लूब टो लूब से यूँ लूब टो और जोब टोरास है बड़को टेस्टरा यह इस तरह से आपने और एंड पर आपने फिर इसे क्योंकि हमें थोड़ा से इसको इस तरह रखना है ऐसे तो जो आप जब एंड करेंगे इसका तो आप इस तरह करेंगे फिर अब मैं बनाती हूं बुलियन नाट के साथ ही स्टैम स्टेज लोह बया से अब लिए हैं से अब लेंगे से हाथ से यहाद के लोड़ा लिएज़न अब लेसके लोड़ार से . अब फिर इसके हाफ से इसके सैंटर से तो यह इसी तरह से आप इसको यह एक स्टेम की शकल बन जाती है इसे आप स्टेम स्टिच के इलावा अगर आप चाहरे हैं कि थोड़ा सबसे 3D टाइप लूक देना चाहरे हैं तो आप इसी बुलियन नाट के साथ स्टेम स्टिच बनाएंगे यह इस तरह से आप इसी तरह से आप इसे कंटिनी रखेंगे अब हम बनाते हैं कास्ट ओन स्टिच के साथ इसे यूँ आपने किया ऐसे आप इसे यूँ आपने किया ऐसे इसे आपने सेम उसी तरीके से ही इसे बनाते जाना है जैसे हमने बुलियन नाट बनाई थी इसी तरह से हम यह कास्ट ओन के साथ भी बनाएंगे हर स्टिच जो है वह हर काम के लिए बनाया जासे यूज हो सकता है 1 2 3 3 4 5 5 आए 6 इसी तरह आप यह कास्ट ओन के साथ भी इसका स्टें जाना से इसे बना सकते हैं तो अब मैं बताती हूं आपको डिफरेंट टाइप की केबल चेन स्टिच जो है वो कैसे बनाते है आपने ऐसे लिया ये अब आपने थ्री लिये बुलियंद और फिर यूँ टू भी ले सकते हैं थ्री भी ले सकते हैं अब मैं आपको टू के साथ भी बना के दखा देती है बटता है रसे बनापको पना झी का रहाँ राज़ से वड़ इख से बनापको यह भी करेंड़िया नहाँ झाल यहाँ फुलियो ओुलियोरागली तर दुलियोटे स्ट्रशादबियो ले राज़ियो धुलियोध। कर द utilizz कि यदॉन झाना झूछ क्शोल स्चिन रिल इस तरह से आपने यह यह केबल बुलियन केबल चेन स्टिच बानों है अब मैं आपको उपताती हूँ के लूज वाली जो चेन स्टिच है जो वाइटर होती है वो कैसे बनाते उसके लिए हम इतना गैप करते हैं और फिर इस साइट पे ले जाते हैं नीडल और फिर हम यहां से इसमें थोड़ा से लूज छोड़ना होता है विल्कुल टाइट नहीं करना ताकि आपने थोड़ा से इसको वाइटर करना है तो लूज करेंगे तो वाइटर होगा अतरवाइज वो टाइट होगा तो फिर नहीं होगा यूँ और जब आपने इसे बंद करना है तो फिर आपने यूँ करके इसको बंद करतें तो अब जो नेक्स्ट स्टीच मैं बना रही हूं और रही हूं हेरिंग बोन स्टीच हम बनाते हैं लेकर यह देखें आपने इसमें यूँ यूँ यह क्या है हाफ एरिंग बोन है और हाफ लाइक जमन्थी स्टीच है यह यूँ ढूएं यूँ का जावने हैं यूँ दो यूँ दो यूँ दो पर यूँ आ जो आपने यूँ यह लिखिए यह बनते है अब मैं बनाती हूँ वाइस्टिच इसको हम वाइस्टिच भी कहते है इसमें हम टू शेयर्ट भी यूज कर सकते हैं अगर आप डबल शेट यूज करना चाहरे है तो आप वह एक दफा इसका स्टिच करें आप और दूसरी दफा दूसरे धागे से स्टिच करें दूसरे कलर के साथ इस तरह से आप ये ये वाला हो गया वाइस्टिच तो आज हमने कितने स्टिच बनाएं वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स सेवन और एट स्टिच आज हमने बनाएं तो ये थे हमारे डिफरेंट स्टिच इस तरह से और भी आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगी जिसमें बिगनर्स के लिए जिसमें डिफरेंट स्टिच इस होंगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे फेस्बुक पेज को लाइक करें थेंक्यू